हेलो दोस्तों, तो मैं कुलजीत आपका आपके चैनल exampur कलम से क्रांति में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 14 दिसंबर 2018 और हम करने जा रहे हैं current affair missile. Like share subscribe करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों हमें आता है पहला क्वेश्चन ऑफ द डे करने के लिए। तो क्वेश्चन ऑफ द डे में मैंने पूछा था कि रोसकोसमोस क्या है, रोसकोसमोस रासकासमास किससे संबंधित है। तो आप में से कई लोगों ने सही जवाब दिया है। इसका आंसर है Russian space agency, Russian space agency. अब ये रशियन स्पेस एजेंसी का फाउंडेशन स्टोन कब रखा गया, ये देखिए इसका मार्क है। इसरो का भी अपना है जैसे, उसी तरह से नासा का है, ओ उसी तरह से नासा का भी है, उसी तरह से इसरो रोसकोसमोस का भी है। इसका हेडक्वार्टर है मॉस्को में और इसका फॉर्मेशन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। ये दो चीज़ें हमें समझने की ज़रूरत है। और ये एक स्टेट कॉरपोरेशन है, मतलब स्टेट के अंतर्गत आती है, देश की सरकारी है। तो दोस्तों हमारा आता है पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अरब सागर की रानी माना जाता है? अरब सागर की रानी, queen of the Arabian sea किसे माना जाता है? बहुत से लोगों को पता भी होगा, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता है उनके लिए कोची को कहा जाता है queen of the Arabian sea. अब इसे queen of the Arabian sea क्यों कहा जाता है? अब रानी रानी क्यों है? ये देखिए, ये है कोची का तट, जहाँ पे हमारे मछुआरे बोट लेकर आ रहे हैं या जा रहे हैं। चलो अच्छा है, काफ़ी नज़ारा। तो दोस्तों इसे एक तो सबसे पहले कोची तो है केरला का गेटवे, इससे बहुत सारे देश डायरेक्टली, बहुत सारे देश नहीं, बहुत सारे शहर डायरेक्टली कनेक्ट होते हैं, बहुत से मेजर सिटीज़ इंडिया की। और दूसरी बात यह कि इसकी बहुत स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है इंडिया की लोकेशन के हिसाब से, बहुत ही मेजर पोर्ट है, ठीक है, और queen of the Arabian sea है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि ये एक वेस्टर्न कोस्ट है, मतलब centre for spices on the western coast, मतलब पश्चिमी तट में मसालों का सबसे बड़ा सेंटर है। और चौदहवीं सेंचुरी में ये, चौदहवीं सेंचुरी से ऐसे ही ये तट फेमस चलता आ रहा है। इसका हेड देखिए, सदर्न नेवल कमांड, जो हमारी इंडियन नेवी की सदर्न नेवल कमांड है, वो उसका हेडक्वार्टर भी यहीं पर है दोस्तों, ठीक है। हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड का एक स्क्वाड्रन भी, एयर स्क्वाड्रन भी यहीं पर स्थित है। चलो दोस्तों दूसरा क्वेश्चन आता है, in which of the following place bilateral annual Hajj agreement कहाँ किया गया? द्विपक्षीय वार्षिक हज समझौता कहाँ हस्ताक्षर हुए? तो दोस्तों ये हुए हैं जदा में। तो जदा कहाँ है? सऊदी अरेबिया में है। अब सऊदी अरेबिया का मैप तो मैंने आपको कई बार दिखाई दिया है। चलो दोस्तों, मैरीटाइम लेबर ऑर्गेनाइजेशन 2006, समुद्री श्रम सम्मेलन 2006 निम्नलिखित में से किसमें आता है? दोस्तों इसका आंसर है बी, इसका आंसर है बी, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट क्यों है, हमें ये समझने की जरूरत है। देखिए सबसे पहली बात तो ये मैरीटाइम लेबर कन्वेंशन किसके लिए है, किसके लिए है? देखिए जो मछुआरे हैं, जो सी फेयरर्स हैं, सी फेयरर्स, अगर मैं भी, आप भी सी फेयरर हो कोई भी सी फीरर जो मतलब जैसे कि किसी का खाना पानी ज़मीन पर है, कोई बैंकर है, कोई पुलिस वाला है, उसी तरह से जो मछुआरे हैं वो सी फीरर्स होते हैं, उनके हक की बात, उनके राइट्स की बात पे यहाँ पे बात की गई है। इसमें एक सौ छियासी देश कुल मिलाकर आते हैं, एक सौ छियासी देश। ठीक है दोस्तों, एस्टैब्लिश्ड इन 2006। और देखिए ये international maritime law, international maritime law में ये चौथा पिलर माना गया है। अगर ये चौथा पिलर है तो बाकी तीन से तो तीन पिलर कौन से हैं? तो बाकी देखिए सोलास, एस टी सी एल और मारपोल। अगर आप तीन तीन पिलर के बारे में जानना चाहें कि ये किससे संबंधित है, जैसे कि ये संबंधित है सी फीरर के राइट्स पे, ये आप इसकी डिटेल में जाके देख सकते हैं। मैंने आपको काफी डायमेंशनल इंफॉर्मेशन दे दी। चलो दोस्तों, which of the following is the base year of consumer price index, ये है हमारा फोर्थ क्वेश्चन। उपभोक्ता मूल सूचांक का आधार वर्ष क्या है? दोस्तों इसका आधार वर्ष है 2012। और देखिए 2010 इसका पहले था लेकिन अब है 2012। और इसको तय कौन करता है कि ये, इसको एक तो रिलीज कौन करता है और तय कौन करता है? सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। और ये किसके अंदर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिकल के अंतर्गत आता है। अब ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स चार तरह का है। अब ये आपकी ड्यूटी है कि बताना है कि ये किन चार तरह का है, और जिन लोगों को ये नहीं पता है उनको रिसर्च करनी है, सर्च करनी है। और मैं आज से आपके ऊपर एक अभियान लेके आ रहा हूँ, एक, एक इनिशिएटिव शुरू कर रहा हूँ अपनी तरफ से कि जैसे कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, इसके चार और एंगल्स आते हैं और ये चार कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में बट के किन चार में आता है, ये रिसर्च कराना मैं, ताकि आप में एनालिटिकल एबिलिटी, समीक्षा की पोटेंशियल ताकत पैदा हो। ये भी एक मैं काम आज से शुरू कर रहा हूँ। तो दोस्तों फिफ्थ क्वेश्चन आता है, कॉर्पोरेट डेप्ट instrument with maturity shorter than one year are refer to as. मतलब कोई भी कॉर्पोरेट का बॉन्ड होता है, कोई भी ऐसा डेप्थ इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या होता है, कर्जा लेने के लिए कोई भी ऐसा इस्तेमाल करना टूल, ठीक है, उसको जिसकी एक साल से कम मैच्योरिटी हो, मतलब एक साल से पहले वो मैच्योर हो जाता हो, मतलब जिस मालिक ने, जिस बंदे ने वो खरीदा है पैसे देकर, वो एक साल पहले आ जाएगा अपने पैसे वापस लेने, उस बॉन्ड को वापस देने, तो उसको क्या कहा जाता है कानूनी भाषा में? कमर्शियल पेपर। क्या कहा जाता है? वाणिज्यिक पत्र। और अगर एक साल का ज़्यादा का टाइम हो, वैसे इसका आंसर है बी, अगर एक साल का ज़्यादा का टाइम हो तो ये आता है कॉर्पोरेट बॉन्ड कहा जाता है दोस्तों इसे, ठीक है। चलो अब आपको ये बताना है कि सॉवरेन बॉन्ड क्या होता है डिटेल में। अब ये भी आपका एनालिटिकल एबिलिटी के अंतर्गत आता है, तो आप इसके लिए नेट का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों which of the following regulator regulate mutual fund houses, मतलब म्यूचुअल फंड की जो कंपनियां हैं उनको कौन रेगुलेट करता है? उनको रेगुलेट करता है सेबी, उनको रेगुलेट करता है सेबी। अब आपका काम है कि सेबी कौन से एक्ट के अंतर्गत लाया गया और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, और वो चलो दो बात ही बहुत हैं।
और इसके साथ साथ म्यूचुअल फंड के साथ ये स्टॉक एक्सचेंज मार्केट को भी क्या करता है, रेगुलेट करता है, संचालित करता है, नियंत्रित करता है दोस्तों। ठीक है, चलो अब हम चलते हैं आगे। तो which of the following awarded United Nation climate action award, United Nation climate action award India में किसको अवार्ड दिया गया है? देखिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 15 ऑर्गेनाइजेशन को दिया गया है, जिसमें से एक इंडिया की ऑर्गेनाइजेशन है, इंडिया के लोग हैं, कि इंडिया का लोगों ने इनिशिएटिव लाया है, उसका आंसर है बी, हेल्प अस ग्रीन। अब थोड़ा आपने वो बाकी 15 क्या है नेट पे खुद से ढूंढना है, और देखिए इसके बारे में थोड़ा मैं डिटेल में बात करूंगा हेल्प अस ग्रीन के बारे में। चलो देखिए, ये इंडिया का एक प्राइवेट प्रोजेक्ट है हेल्प अस ग्रीन। इसमें क्या है, देखिए ये 15 ग्राउंड ब्रेकिंग प्रोजेक्ट्स हैं जो लोगों ने अपने दम पर खड़े किए, चलाए, किसके लिए? इन्वायरमेंट को बचाने के लिए, क्लाइमेट जैसे हो रहा है ना, खराब हो रहा है, तो ये किसके अंतर्गत चलाए इन्होंने प्रोजेक्ट? इसको जो इनाम दिया गया वो किसके अंतर्गत दिया गया? United Nation Momentum for Change. इसको याद कर लीजिए, United Nation Momentum for Change आपको डिटेल में खोल के पढ़ना है कि ये क्या है। ठीक है, अब देखिए ये प्रोजेक्ट क्या था। देखिए इस प्रोजेक्ट में क्या होता है कि जो भी मंदिर होते हैं या मॉस्क होती हैं, मस्जिद होती हैं, उनमें जो भी फूल वगैरह यूज़ किए जाते हैं, मतलब कोई भी फूल वगैरह यूज़ किए जाते हैं, उसे औरतें इकट्ठा करती हैं। ये उत्तर प्रदेश की में चला है, उत्तर प्रदेश के कुछ शहरों में, बहुत से शहरों में। उसको क्या करते हैं, उसको रिसाइकल किया जाता है उन फूलों को, उनको क्या किया जाता है, यूज़ किया जाता है as a natural incense, organic fertiliser बना दिया जाते हैं, बायोडिग्रेडेबल पैकेजिंग मटेरियल बना दिए जाते हैं, मतलब उसको रिसाइकल किया जाता है। बहुत अच्छा इनिशिएटिव है दोस्तों। तो 14 और दूसरे प्रोजेक्ट्स कौन से हैं जिनको इनाम मिला है, ये आपको सर्च करना है दोस्तों। चलो, In which of the following place India's first Jean Monnet Center of Excellence opened? Jean Monnet. अब जीन मोनेट कौन है, बहुत जरूरी है, पहले इसका आंसर देख लेते हैं। देखिए इसका आंसर है A, Manipal Academy of Higher Education के अंतर्गत इसका सेंटर ऑफ एक्सीलेंस शुरू किया गया है। अब ये कौन थे थोड़ा देख लेते हैं। देखिए ये फ्रांस के, फ्रेंच के पॉलिटिकल इकोनॉमिस्ट और डिप्लोमेट थे। देखिए इनको कहा जाता है founding father of European Union. आज यूरोप में हम यूरोपियन संघ देखते हैं, यूरोपियन यूनियन देखते हैं, ये इन्हीं की देन है, इसे ही फाउंडर ऑफ फादर कहा जाता है। 1950 में इन्हीं के एफर्ट्स, इन्हीं के एफर्ट्स के कारण इसे स्टैब्लिश किया गया European, European coal and steel community को। ठीक है दोस्तों, जो क्या बना predecessor of the today's European Union. कहीं ना कहीं शुरुआत इसकी यूरोपियन यूनियन की यहीं से हुई, जिसकी शुरुआत किन्होंने की, जीन मोनेट ने। अब इनका नाम इस कारण बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, उनके बारे में जानना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है दोस्तों। अब थोड़ा देख लें इंडिया से क्या रिलेटेड है। इंडिया में first Jean Monnet centre of excellence कहाँ बनाया गया है? यूरोपियन यूनियन के जो क्या थे, एस्टेब्लिशर थे, उनका बनाया गया है डिपार्टमेंट ऑफ यूरोपियन स्टडीज। जो किसमें है डिपार्टमेंट ऑफ यूरोपियन स्टडीज? मैंने बताया था ना आपको कि हर देश दूसरे देशों की स्टडीज करता है। उनमें देखिए हमारे Manipal Academy of Higher Education में इसका क्या है, डिपार्टमेंट है। चलो अब आगे चलते हैं। तो Which of the following country launched, निम्नलिखित में से कौन सी कंट्री ने first floating nuclear power plant, floating मतलब पानी पर, मतलब शिप के ऊपर बनाया गया परमाणु ऊर्जा संयंत्र लॉन्च किया गया। अब ये किस लिए लॉन्च किया गया ये आपको बता देते हैं। सबसे पहले इसका आंसर है रशिया ने। तो दोस्तों अब ये समझ लीजिए कि ये क्यों किया गया है। रिमोट एरियाज, रिमोट एरिया होता है दूर दराज के एरिया जहाँ पर बिजली नहीं पहुँच पाती या बहुत से ऐसे चीज़ें नहीं पहुँच पाती, तो वहाँ के लिए ये रिमोट एरिया के लिए ये न्यूक्लियर पावर प्लांट एक बड़ा इनिशिएटिव चलाया गया है। अब ये कहीं ना कहीं तो रशिया को खुद का ही फायदा होगा। चलो ये देखिए, ये न्यूक्लियर का साइन भी बना हुआ है और ये देखिए कितनी बड़ी शिप है। चलो अब आगे चलते हैं। ये देख लीजिए थोड़ा यार, ये डिज़ाइन किसने किया है, उसकी एक रोस एटम कंपनी है, उसने ये डिज़ाइन किया है दोस्तों। अब इसकी बाकी डिटेल आप इसमें चाहे तो निकाल सकते हैं। चलो दसवां क्वेश्चन आता है, प्राप्ति ऐप किस लिए, किससे रिलेटेड है? प्राप्ति ऐप किससे रिलेटेड है? जिसके इसका आंसर है A, power purchase. Power purchase मतलब बिजली खरीद। अब देख लें थोड़ा डिटेल देख लें इसके बारे में। तो प्राप्ति एक तो ऐप भी है और वेब पोर्टल दोनों ही है दोस्तों। इसका कारण क्या है? ट्रांसपेरेंसी मतलब पारदर्शिता लाना है किसके बीच में, पावर परचेज ट्रांजैक्शन मतलब अगर जनरेटर है, मतलब जनरेटर मतलब जहां पे बिजली पैदा की जाती है और जो कंपनियां बिजली खरीद के आगे स्टेट्स में मतलब कंपनियों को बेच देती है या घरों को बेच देती है, हमारे अगर आती है, हम भी तो एक तरह की खरीदते ही हैं ऐसे, तो उनके बीच में जिस तरह से व्यापार होगा, जो खरीदेगा बेचेगा, उसको ट्रांसपेरेंट पारदर्शिता लाने के लिए ये किया गया है। बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। तो दोस्तों अब आता है इलेवेंथ क्वेश्चन आपके सामने। In which of the following government, किसके निम्नलिखित में से किसके साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने साइन किया है लोन एग्रीमेंट 60 मिलियन डॉलर का। याद रख लीजिए 60 मिलियन डॉलर का फोर किस लिए? रिड्यूस फ्लड, मतलब रिड्यूस फ्लड का मतलब क्या है? आसान मतलब बाढ़ से बचाने के लिए और रिवर बैंक नदी के किनारों को और संरक्षण ज़्यादा ताकतवर बनाने के लिए, मतलब उसका इरोजन रोकने के लिए। अब ये लोन किससे लिया जा रहा है? ये लिया जा रहा है एशियन डेवलपमेंट बैंक से, एशियन डेवलपमेंट बैंक से दोस्तों। चलो ट्वेल्थ क्वेश्चन, बारहवां क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय युवा विनियमन कार्यक्रम आयोजित किया गया? अब देखिए इंटरनेशनल यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम किसने ऑर्गेनाइज किया है? देखिए इसका आंसर है A, department of youth affairs. अब देखिए इसके साथ इसका ऑब्जेक्टिव, लक्ष्य जानने की, उद्देश्य जानने की बहुत जरूरत है हमें। अब देखिए इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, प्रोग्राम है क्रिएट एन इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव, दृष्टिकोण खड़ा करना अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, किसमें? यूथ में, युवा में, किसके लिए? इन्वॉल्व, उनको बीच में लाना, किसके लिए? प्रमोट करने के लिए, पीस को, शांति को बढ़ावा देने के लिए और अंडरस्टैंडिंग को। मतलब देखिए अगर दो लोग आपस में बहस जाते हैं, अगर उनमें से एक बंदा भी समझ ले कि यार वो बहस रहा है, हो सकता है वो किसी प्रॉब्लम में हो, अंडरस्टैंडिंग पैदा करना बहुत जरूरी है दोस्तों, ठीक है। उसमें कौन कौन भाग ले रहा है, जैसे कि आई I T, M I T, बहुत से ऐसे, तो आप इसके बारे में उसकी इंफॉर्मेशन भी अगर चाहे तो देख सकते हैं। चलो देखिए दोस्तों, अब आता है question of the day. Recently news term golden visa is related to the which of the following. अब गोल्डन वीजा क्या है ये भी आपको बताना है और किससे रिलेटेड है ये भी आपको बताना है। तो दोस्तों मैं, मैं, मैं फिर से आपका exampur कलम से क्रांति में आपका स्वागत करता हूं। और दोस्तों मैं एक बात कहता हूं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और आपका प्यार जितना मिलेगा मैं और क्रिएटिविटी लेके आऊंगा। मुझे खुशी है, मैं उम्मीद रखता हूं कि आपको मेरी आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। ओके बाय, ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना मत भूलिएगा friends. Bye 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 and bye.